तो गई जैसे कि आपको बताएं दिवाली सेल आ रही है और सेल का टाइम भी चल ला है और काफी यादा स्मार्टफोन के आपको डील बेस्ट बेस्ट देखने को मिल लही है और अगर आप 30,000 के रेंज के आराउंड में आप कोई भी स्मार्टफोन परचेस करना चाते हैं आपके बहुत यादा है यलप लोगी स्मार्टफोन को लाइक करना है और प्ली चैनल को सब्क्राइब करके बाला की जो पैस करना हो इस फोन की complete specs की बात करें जो इस फोन की आपको display देखने को मिलती है वो 6.62 इंचिस की AMOLED 120Hz refresh rate के साथ में एक पंच होड डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है और इस प्रोसेसर की बात करें तो Qualcomm Snapdragon 888 वाला chipset देखने को मिल जाता है जिसकी performance आपको top nose देखने को मिल एंड गाइस camera's की बात करें तो 48MP का आपको primary camera sensor देखने को मिल जाता है secondary camera आपको 13MP का देखने को मिल जाता है and 2MP का एक lens और भी देखने को मिल जाता है अब back camera से 4K 30fps पर videos भी अराम से निकाल पाएंगे and guys front camera की बात करेंगे तो आपको 16MP का आपको front facing camera देखने को मिल जाता ह साथ में 66 watt cup को first share का support भी देखने को मिल जाता है साथ में guys ram brand की बात करें तो आपको 8128 के साथ में best brand देखने को मिल जाता है जिसके price आपको 33,990 rupees देखने को मिल जाती है तो ये smartphone आपको थोड़ा सा आपको 30,000 से उपर देखने को मिल जाता है बट आपको 30,000 से नीचे ही द देखने को मिल जाती है और इस सेकनद नमर के smartphone की बात करें जो कि आपको one plus के तिरफ से देखने को मिलता है one plus का 10R one plus 10R इस smartphone जब launch हुआ था तो 40,000 के आरंट में launch हुआ था बट इस smartphone के price अभी 33,000 के आरंट में देखने को मिल जाता है और 30,000 से बी कम्वे देखने को मिल जा आती है य Yaz kami आती है पांच-ोल डिस्प्ले देखनी को मिल जाती है या Mexican ज्रीं प्रोसेसर के बात कर ल också कने मेज़े मेझे से आपको टक्रहाराइब इस कामेरा से आप 4K 30 EPS पर वीडियो framework भी हराम वीडियोस आराम से निकाल पाते हैं फ्रेंड केमरे से साथ में इस बैट्टी की बात करें तो इस फॉम पर आपको 5000 एमिज की बैट्टी देखने को मिलती है चार्ज करने के लिए आपको 80W का फाश्योय का सपोर्ड भी देखने को मिल जाता है जो बैस्ट बैंड देखने को म सकता है इस हम बात करते हैं लाश्ट नंबर के स्मार्ट फोन की हाला कि थोड़ सापको ओल्ड समार्ट फोन देखने को मिल जाता है और परसनल मैं इस बैस प्रसनी में इस स्मार्ट फोन को यूज कर रहा हूं जिससे आप वीडियो शूट हो रही है मेरी और काफी एदा तो 6.5 इंचुस की AMOLED 120Hz रिपेस्ट रेट के साथ मैं डिस्पले देखने को मिलती है, क्योंकि एक सेंटर पंचोल डिस्पले आपको देखने को मिल जाती है, साथ में गाइस इस फॉन के कैमराज की बात कर लें, तो 12 प्लस 12 प्लस 8 MP आपको ट्रिपर रियर कैमरा सेट आप देखने को मिल जाता है, कैमरा की क्वालिटी आपको टॉप ट्राउंस देखने को मिल जाती है, और वीडियो भी आप देख सकते हैं मेरे वीडियो की क्वालिटी आपको कैसी देखने को मिल जाती है, front camera की बात कलें 32MP का अपको front facing camera देखनी को मिल जाता है and guys हम बात कलते हैं इस phone के battery की तो इस phone पर आपको 4500ms की battery देखनी को मिलती है जो कि आपको normal सी battery देखनी को मिल जाते है ज्यादा बड़ी आप bowl नहीं सकते बट charge करने के आपको 25W का support देखनी को मिलता है थोड़ा बहुत आप गेमिंग भी कर सकते हैं। साथ में IP68 Water and Dust Resistance का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। अगरेज हम बात करते हैं इस फोन के best brand की। तो 8128 के साथ में इस फोन का best brand आता है। जिसके price आपको 30,000 के भी अंदर देखने को मिल जाती है। मतलब 25-26,000 के range का आज़ाम से इस smartphone offer में आपको देखने को मिल जाते है। विद बैंक offer के साथ में। ये deal आपके लिए काफी यादा best होगी। ये smartphone आपके लिए काफी यादा best होने वाला है। जितने को top 3 smartphones under 30,000 के around के देखने को मिल जाते हैं। इन में से आप कोई भी smartphone बायर कर सकते हैं। वीडियो अस्तिन लाइते हैं दो को लाइक के दाना साथ में अपली चैनल को सिस्क्राइब करके बाला करने जोब आसके दाना। थैंक्स सोचिंगाइट